कि नहीं मुद की निगाहों का एक सितारा वयूर बेटा वयूर तहजी के घराने का माँ पारा शरीपता दा कि जिसके घर में अधीब उशायर वकीले दाना आने आथे पोली जिनोंने नो के कलम से अपने वरफ पे लफ़ों की राहें पोली कि जो आला होगों पे रहके लोगों समी से अब तक जुड़े हुए हैं तो आप फिक्रो नजर के तादा मकाम जिसके घरे हुए हैं जिसने ऐसी हसी फदा में जनम लिया था यहां पे तिफलो जवान उबुड़ा पढ़ा लिखा था जिसका इसमें हसी तखाली जबाने अर्दू का वो मुजाहिद जिसका इसमें हसी तखाले जबाने अर्दू का वो मुझाहिद वो नस्री कामिश में मुंहमिक था, वो शाहिदी से भी मुंसदिक था, वो नस्री जहतें बताने वाला मकाला लिखने लिखाने वाला, वो नस्री जहतें बताने वाला मकाला लिखने लिखाने वाला, लिगा है निगाहे जिद्दत के साविये से वनस्री पोशे उगाने वाला, वो हिंदी लेखन का भी धनी था, घने अधेरे में रोशनी था, वो हिंदी लेखन का भी धनी था, घने अधेरे में रोशनी था, वो हिंदी लेखन का भी धनी था, घने अधेरे में रोशनी था, और तू वर्दु मैंफिल सजाने माला, उसे इतारा बनाने माला, गिससे जिकले गुलाम अगवर, रईसे खुझगो, सजाके मैंफिल बता रहे हैं शपीर सब्को, सजा के मैं फिल बता रहे हैं शपीर सपको, वो कारवाने फरोगे उर्दू कर रहिन माता, उसी कि खातियर सजी है मैं फिल, जो कर दर दो मैं फिल सजा रहा है। वो इस जहां से चला गया है, वहां गया है, वहां गया है, जहां से वापस कभी वहर जिस ना सकेगा, वहां गया है, वहां गया है, जहां से वापस कभी वहर जिस ना सकेगा, मगर वो अपनी सभी किताबों में हमसे मज़र पिला करेगा, हम उसका लिखा पढ़ा करेंगे, वो हमसे बातें किया करेंगे, अदम निशा पर उसी के चल कर खिराजिसको दिया करेंगे, हमयले उर्थ, सजा के मैं फिल सभक अदब का पहा करेंगे,